Hello everyone, welcome करता हूं मैं अपने यूट्यूब चैनल judicial adda पे। आज की इस वीडियो में आपके लिए ख़ास है वो इसलिए क्योंकि इस वीडियो में यूपी जुडिशरी जो एग्ज़ाम होने वाले हैं फैब के महीने में, उसमें जो नौ एक्ट्स ऐड ऑन किए गए हैं उनमें से एक एक्ट के ऊपर एमसीक्यूज डिस्कस किया गया। इसमें मैं एक्ट का नाम बता दूं आपको, the rights of person with disabilities act 2016 2016, दिव्यांगजन के ऊपर जो अधिनियम उन्होंने जोड़ा है उसके ऊपर इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज लेके हम लोग इस वीडियो में आए हैं। इस वीडियो को लास्ट तक देखें, इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज आपके सामने रखे जाएंगे। उससे पहले मैं आपको बता दूं, judicial adda के प्लेटफॉर्म पे आपको स्टडी मटेरियल और सारे सब्जेक्ट पे एमसीक्यूज आपको मिल जाते हैं, मेन सेंसर राइटिंग की प्रैक्टिस करवाई जाती है, डाउट क्लियरिंग सेशन होते हैं, मॉक टेस्ट फैसिलिटीज़ आपको मिलेंगे, जजमेंट राइटिंग भी करवाया जाता है, लीडिंग केस लॉज आपको पीडीएफ अलग से दिए जाते हैं, जनरल नॉलेज, जीके, करंट अफेयर्स भी प्रोवाइड किए जाएंगे और state wide, state wise preparation भी होते हैं। तो चलिए बिना वेस्ट किए आप हम लोग आगे बढ़ते हैं और आज का ये फर्स्ट क्वेश्चन जो है उसको हम लोग देखते हैं। The right of person with disabilities act 2016 से ये पहला क्वेश्चन है जो कि मैं आपको बता दूं कि आपको ये पता होना चाहिए सारे जितने एक्ट्स हैं उनका मतलब केम इनटू इफेक्ट कब आया, केम इनटू फोर्स लागू कब हुआ, ये हर एक्ट पे आप एटलीस्ट जान लीजिए तो कहीं ना कहीं आपके क्वेश्चन से एक फंस जाएंगे। तो इसमें right of person with disabilities act 2016, ये दिव्यांगजन अधिनियम 2016 वो कब केम इनटू इफेक्ट हुआ था, तो ये 19 अप्रैल 2017 को हुआ था, आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं। तो ये एक क्वेश्चन ऐसे भी आपके तैयार हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which section of the act define discrimination. Discrimination बहुत सारे टर्मिनोलॉजी डिफाइन है, जैसा कि आपको पता होगा सेक्शन 2 में इस अधिनियम के डिस्क्रिमिनेशन हो गया, पर्सन विद डिसेबिलिटीज हो गया, person with disabilities with benchmark disabilities वाला हो गया, पर्सन विद डिसेबिलिटीज जो कि हाई सपोर्ट नीड्स की ज़रूरत है उसको वो वाला सेक्शन हो गया। ऐसे कई सारे टर्मिनोलॉजी हैं जो आपको ध्यान में रखने हैं और याद करने हैं। तो जहाँ तक डिस्क्रिमिनेशन की बात करें वो टू एच में डिफाइन है। Which section of act defines person with benchmark disabilities? अब वही क्वेश्चन आ गया फिर से कि पर्सन विद बेंचमार्क डिसेबिलिटीज कहाँ पे डिफाइन है, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो मैं आपको बता दूं, देखिए दो आर है और टू एस है और टू टी है। तो देखिए इसमें टू are में पर्सन विद बेंचमार्क डिसेबिलिटीज है, उसी के बाद एस है, two S person with disability, ये वाला डिफाइन उन्होंने कर दिया है। उसके बाद जहां तक टी की बात करें तो एक और टर्मिनोलॉजी है जो आपको अपने जहन में रखना है, जहां से क्वेश्चन आने के चांसेस है, person with disability having high support needs. तो पर्सन विद डिसेबिलिटीज ही है, person with disabilities having high support नीड्स। तो हाई सपोर्ट टी से है, आप ऐसे याद कर लो टी में है, टू टी में, तो टू टी में person with disability having high support needs है। टू आर में आपके सामने है पर्सन विद बेंचमार्क डिसेबिलिटीज, यानी कि आप जब सीक्वेंस से पढ़ेंगे तो पर्सन विद बेंचमार्क डिसेबिलिटीज पहले आता है, पर्सन विद डिसेबिलिटीज ये टू एस में डिफाइन है उसके बाद आता है, उसके बाद लास्ट टू टी में person with disability having high support needs आता है। तो तीनों डेफिनेशन अपने आप में इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के लिए, इसलिए मैंने एक साथ आपको बता दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन से डिस्कस करने से पहले मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूंगा, अब तक आप मेरे चैनल पे अगर फर्स्ट टाइम है प्लीज़ लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए और कमेंट भी करिए। अगर आपको कोई क्वेश्चन रॉन्ग लगता है या कोई सजेशन है आपका तो यू आर मोस्ट वेलकम, आप हमें कमेंट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which section empowers the appropriate government and the local authorities to take steps to ensure that women and children with disabilities enjoy their rights equally with others. ये सेक्शन चार में है, मैं आपको बता दूं, यहाँ पे अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट और साथ ही साथ लोकल अथॉरिटीज़ के ऊपर ये एक तरीके से ड्यूटी कास्ट की गई है कि वो इंश्योर करेंगे कि women and children with disabilities जो है वो औरों के जो अधिकार होते हैं उन, उन ये भी लोग अपने अधिकारों को बराबरी से इंजॉय करें। इसके ऊपर सेक्शन चार है। कमिंग क्वेश्चन है, who shall take measures to protect person with disabilities from being subjected to torture, cruel, inhuman और डिग्रेडिंग ट्रीटमेंट। तो ये भी एक सेक्शन है आपके एक्ट में, पूछ लेते हैं कौन है। देखिए अमूमन सेक्शन है कि अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट या लोकल अथॉरिटी, कभी-कभी सेंट्रल गवर्नमेंट का आप नाम देखेंगे तो उससे संबंधित एक सेक्शन है, सेक्शन सिक्स, सेक्शन सिक्स में है ये, जिसमें बात करते हैं कि भाई क्रूरता और अमानवीय व्यवहार से सुरक्षा प्रदान करना जो पर्सन विद डिसेबिलिटीज होगा उसको, और ये किसकी ड्यूटी है। जब आप सेक्शन सिक्स पढ़ेंगे तो वहाँ पे protection from cruelty in human inhuman treatment है। कभी-कभी डायरेक्ट सेक्शन पूछेगा, कभी-कभी पूछ लेगा कौन ऐसा, कौन मेजर लेगा, किसके ऊपर ड्यूटी है। तो सेक्शन को जब आप पढ़िएगा तो आपको पता चलेगा कि अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट, तो ये सी वाला ऑप्शन है करेक्ट है, अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट के ऊपर बात करता है। अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट जो है ये मेजर्स लेगी, स्टेप लेगी जो भी लेना होगा, ताकि पर्सन विद डिसेबिलिटीज के साथ जो है क्रूएल ना हो, इनह्यूमन या डिग्रेडेड ट्रीटमेंट ना हो, टॉर्चर उनको ना किया जा सके, वो मेजर्स वो स्टेप उठाएगी। अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट है आंसर। कभी-कभी सेंट्रल गवर्नमेंट होता है, कभी-कभी अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट होता है, तो अलग-अलग सेक्शन में अलग-अलग है, ये आपको ध्यान देना है। Coming question, which section provides that Election Commission of India and the State Election Commission shall ensure that all polling stations are accessible to persons with disabilities and all materials related to the electoral process are understandable by and accessible to them. देखिए पर्सन विद डिसेबिलिटीज को भी जब वोटिंग देने वो जाते हैं तो उनको सहूलियत प्रदान किया जाए, एक्सेसिबल हो, उनको चीज़ें समझ में आए। अब चूंकि पर्सन विद डिसेबिलिटीज है कुछ चीज़ें उनको समझ में नहीं आ सकती हैं, हालांकि फिर भी वोट देने का अधिकार उनको भी है। तो ये इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की ड्यूटी है, चाहे वो सेंट्रल लेवल पे चाहे स्टेट इलेक्शन कमीशन की बात हो, कि वो इंश्योर करें कि सारे पोलिंग स्टेशन जो है ऐसे पर्सन विद डिसेबिलिटीज जो है उनके द्वारा एक्सेसिबल है, आसानी से वो जाके दे सके। ऐसा सेक्शन ग्यारह में है, सेक्शन ग्यारह को आप पढ़ लीजिएगा, वहाँ पे आपको डिटेलिंग मिल जाएगी। तो ये सेक्शन ग्यारह आपको याद करना है।
Next question, which section of right of person with disabilities act 2016 deals with the home and family. तो डायरेक्ट क्वेश्चन है होम एंड फैमिली के ऊपर। हमारे पास एक सेक्शन है, सेक्शन 9 है होम एंड फैमिली में। मैं बता दूं आपको क्या है सेक्शन 9 में कि मतलब <coughs> चाइल्ड विद डिसेबिलिटीज है तो उनको घर से नहीं निकाला जाएगा। ये नहीं चाइल्ड विद डिसेबिलिटीज है तो आपने उसको घर से निकाल दिया, उसके हक कहीं ना कहीं मारे जाएंगे, उसके राइट्स कहीं ना कहीं इन्फ्रिंज होंगे। तो इस तरीके से वहाँ पे बात की गई है कि ये कोर्ट की अनुमति के बिना आप किसी भी चाइल्ड विद डिसेबिलिटीज को घर से बाहर नहीं रखेंगे, आप उसको घर में रखिए जैसे और बच्चों को आप रख रहे हैं। हाँ, ज़रूरत पड़ी तो कोर्ट उसको ऑर्डर दे सकता है उस बच्चे के भविष्य के लिए, बच्चे के फ़ायदे के लिए, बेनिफिट के लिए कोर्ट के ऑर्डर पे उसको अलग से रखा जा सकता है, लेकिन कोई पर्सन अपने मन से नहीं करेगा उसको अलग। तो ये सेक्शन 9 में है, family and home and family के अंडर में दिया हुआ, इसको भी आप पढ़ सकते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है एग्जामिनेशन के लिए। Coming question, which section of the rights of person with disabilities act 2016 deals with duty of educational education institution. तो मैं आपको बता दूं, आप ही के इस बेयर एक्ट में आप ऐसे याद करने के लिए आप हमारे पास एक चैप्टर है, चैप्टर 3, जहां पे एजुकेशन की बात करता है। चैप्टर, चैप्टर 3, तो चैप्टर 3 का नाम ही है एजुकेशन, ये एजुकेशन है चैप्टर 3। तो एक चैप्टर आप याद कर लीजिए चैप्टर 3, इसमें भी अच्छे अच्छे सेक्शंस हैं, बेसिकली 16 17 18 तीन ही सेक्शन है। मैं आपको बता दूं 16 17 18, 16 17 18, ये तीन ही सेक्शंस हैं। उनमें से जो पहला सेक्शन है वो कहीं ना कहीं बताता है duty of educational institution. Section 16 duty of educational institution के बारे में बताता है। अब ये कह रहे हैं कि <clears throat> उसी सेक्शन 16 से आपसे पूछ रहे हैं कि ड्यूटीज क्या होंगी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन के with respect to person with disabilities. जो पर्सन विद डिसेबिलिटीज जो दिव्यांगजन व्यक्ति हैं उनके उनसे संबंधित क्या ड्यूटीज होंगी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन के। तो भाई ये सब ड्यूटीज हैं जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है सारे ऑप्शन कि बिल्डिंग कैंपस बनाना है ना, और एडमिट देम विदाउट डिस्क्रिमिनेशन, बिना डिस्क्रिमिनेशन के उनको प्रवेश देना एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में, detection of specific learning disabilities, specific learning का की कहीं ज़रूरत है उसको डिटेक्ट करके उनको प्रोवाइड करना। तो सारे हैं, आप डी ऑप्शन करेक्ट कर सकते हैं। Which section provide for equal opportunity policy, तो ये भी सेक्शन 21 में है। और सेक्शन 21 में आप ये कह सकते हैं कि जो एजुकेशन वाला चैप्टर था, मैं आपको याद कराने के लिए लिख रहा हूँ बार बार, एजुकेशन वाला जो चैप्टर था चैप्टर 3, उसी का अगला जो चैप्टर है चैप्टर 4 है, जो स्किल डेवलपमेंट की बात करता है। स्किल डेवलपमेंट नाम है उसका, स्किल डेवलपमेंट एंड एम्प्लॉयमेंट, ये आपका चैप्टर 4 हो गया। तो ऐसे याद कर सकते हैं चैप्टर 4। ये शुरू होता है 19 से लेके 23 तक जाता है, ये 19 से लेके 23 तक जाता है। तो इसी में ये सेक्शन 21 भी है एक <coughs> जो बात करता है इक्वल अपॉर्चुनिटी पॉलिसी, तो ये करेक्ट आंसर है ए वाला। Next question, social security schemes shall provide for which of the following. तो ये कह रहे हैं support during natural and man made disasters, ये भी सोशल सिक्योरिटी के बारे में। सोशल सिक्योरिटी में बता दूं अगला चैप्टर आपका चैप्टर 5 है। तो जब चैप्टर 5 आप देखेंगे तो चैप्टर 5 का नाम है सोशल सिक्योरिटी।
सोशल सिक्योरिटी, उसके बाद हेल्थ, उसके बाद rehabilitation and recreation, rehabilitation and recreation. ये चैप्टर पाँच का नाम है और ये चौबीस से लेकर तीस तक है। तो उसी में सोशल सिक्योरिटी स्कीम कह रहा कहाँ पे प्रोवाइड किया गया है, मतलब कि social security scheme shall provide for which of the following, किसके लिए सोशल सिक्योरिटी प्रोवाइड किया जाएगा, क्या है उसमें, तो आप ऑल ऑफ द अबव कर सकते हैं। Support during natural man made disaster, support to women with disabilities, ये सब है, तो ऑल ऑफ द अबव इसमें कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में टेन क्वेश्चंस आपके सामने रखे गए हैं। आपसे मैं दोबारा रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिए। और आगे इसी चैप्टर पे, इसी एक्ट पे और भी mcqs है हमारे पास जो मैं नेक्स्ट वीडियो में लाऊंगा। और अगर आप अच्छा रिस्पॉन्ड करते हैं हमें, अगर हमें लगेगा तो नेक्स्ट वीडियो इसके ऊपर और लाएंगे और mcqs आपके सामने रखे जाएंगे, इंपॉर्टेंट mcqs। तब तक के लिए थैंक यू सो मच। आपने अपना कीमती कीमती वक्त दिया, उसके लिए थैंक यू सो मच।